हाय गाइज, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे। गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आपको BHU के एक ऐसे प्रोग्राम के बारे में बताऊंगा जिस प्रोग्राम को करने से आपको जॉब की एश्योरेंस तो होगी ही होगी, और साथ ही साथ अगर आप उस फील्ड में अपना रिसर्च करना चाहते हैं स्टडी करने के बाद तो भी आप कर सकते हैं। यानी यहाँ पर दोनों ही चीज़ की एश्योरेंस आपको मिलेगी। आपको जॉब की भी एश्योरेंस हंड्रेड परसेंट मिलेगी और आप अपना पीएचडी, अगर आप उस फील्ड में अपना पीएचडी करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ जॉब की एश्योरेंस दे दी जाएगी और आप पीएचडी नहीं कर पाएंगे, या सिर्फ पीएचडी की एश्योरेंस मिल जाएगी और आप जॉब नहीं कर पाएंगे। तो इस प्रोग्राम के बारे में मैं आपको सारी चीज़ें आज बता दूंगा कि इसका क्या एलिजिबिलिटी है, कितने साल का प्रोग्राम है, फीस स्ट्रक्चर क्या है, Cut off कितना जाता है, सिलेबस क्या है, एंट्रेंस का कब होता है, ये सारी चीज़ें मैं आज आपको इस वीडियो में बता दूंगा। वीडियो शॉर्ट होगी लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। तो सबसे पहली बात कर लेते हैं ये प्रोग्राम कहाँ है और ये क्या है प्रोग्राम। तो सबसे पहले ये प्रोग्राम BHU यानी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के अंदर है, जो कि इंडिया की टॉप नॉच सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में से एक है। इसकी हमेशा ही N I R F ranking less than five के अंदर होती है और ये रिसर्च इंडेक्स में भी लेस देन टेन के अंदर हमेशा रहता है। तो BHU को आपको कंसिडर करना चाहिए। BHU अच्छी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, चाहे आप MSc Physics की बात करें या मैं जो आज प्रोग्राम बता रहा हूँ जिसका नाम है MSc Tech Geophysics। ये MSc Tech Geophysics एक रेगुलर टू ईयर MSc से अलग है। यहाँ पर आपको थ्री ईयर का MSc Tech, क्योंकि ये इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है, यहाँ पर थोड़ा सा आपको साइंटिफिक नॉलेज के साथ साथ इंजीनियरिंग एप्लीकेशंस भी बताया जाएगा इस प्रोग्राम में। तो basically MSc Tech Geophysics India के बहुत ही कम यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूट में है। जैसे कि आपको पता होगा कि ये IIT धनबाद, जो IIT ISM था पहले, तो IIT धनबाद में भी MSc Tech Geophysics है, IIT बॉम्बे में भी MSc Geophysics है, वहाँ टू ईयर का जियोफिजिक्स है। और क्योंकि वहाँ टेक्निकल यानी बेसिकली इंजीनियरिंग एप्लीकेशंस कम पढ़ाएंगे, साइंटिफिक ज़्यादा नॉलेज देंगे, थ्योरी पे ज़्यादा फोकस करेंगे, कंप्यूटर एप्लीकेशन होगा बट इंजीनियरिंग एप्लीकेशन नहीं होगा, तो वहाँ टू ईयर का MSc प्रोग्राम चलता है। फिर कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में भी ये same programme MSc Tech Geophysics three year का प्रोग्राम चलता है। बट मैं BHU को ही क्यों टारगेट कर रहा हूँ, क्योंकि BHU आपको एश्योरेंस देती है प्लेसमेंट की। बहुत बड़ी बड़ी PSUs, जैसे पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग जो हम जिसे हम बोलते हैं, तो बहुत बड़े बड़े PSUs यहाँ पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए आते हैं और एज अ जियोफिजिसिस्ट की जॉब देकर आपको रिक्रूट करते हैं, वो भी कॉलेज कैंप, कैंपस के थ्रू, कैंपस के थ्रू ही होता है यहाँ पर प्लेसमेंट। तो इन सब चीज़ों के बारे में आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले अगर हम बात करें एलिजिबिलिटी की, ये प्रोग्राम क्या है, MSc Tech Geophysics, तीन साल का प्रोग्राम है आपका, छः सेमेस्टर्स आपके लगेंगे। एलिजिबिलिटी जो है, अगर आप लोग BSc ऑनर्स या BSc के स्टूडेंट हैं, BSc पास भी चलेगा और BSc ऑनर्स भी चलेगा, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन आपने Physics, मैथ्स और एक कोई दूसरा सा साइंस का सब्जेक्ट है वो पढ़ा होना चाहिए। Physics, मैथ्स या कोई और एक तीसरा साइंस का सब्जेक्ट। अब तीसरा साइंस का सब्जेक्ट क्या है, इलेक्ट्रॉनिक्स हो सकता है, स्टैटिस्टिक्स हो सकता है, जियोलॉजी हो सकता है, Chemistry हो सकता है, ठीक है, इनमें से कंप्यूटर साइंस हो सकता है। कोई सा भी एक एक्स्ट्रा सब्जेक्ट आपने एज अ साइंस सब्जेक्ट पढ़ा हुआ है तो आप लोग एलिजिबल हैं। तो मैं दोबारा बता देता हूँ, आप अगर BSc ऑनर्स के स्टूडेंट हैं, अब मान लीजिए कि आप BSc ऑनर्स Physics के स्टूडेंट हैं और आप Physics के साथ साथ आपने मैथ्स भी पढ़ी है कुछ सेमेस्टर्स, सारे सेमेस्टर्स की रिक्वायरमेंट नहीं है, और आपने मैथ्स के साथ साथ एक और कोई दूसरा साइंस का सब्जेक्ट पढ़ा है, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, स्टैटिस्टिक्स हो गई, या आपका जियोलॉजी हो गया, या आपने कोई और Chemistry पढ़ रखी है, कोई सा भी एक दूसरा जो तीसरा साइंस का सब्जेक्ट आपके पास है तो आप लोग एलिजिबल हैं। और BSc पास वाले स्टूडेंट्स भी एलिजिबल हैं। लेकिन यहाँ पर ten plus two plus three system को ही वैलिड माना जा रहा है एलिजिबिलिटी के लिए। Ten plus two plus four वाले एलिजिबल नहीं है। बेसिकली बीई और बीटेक के स्टूडेंट्स एलिजिबल नहीं है इस प्रोग्राम के लिए। तो ये हो गई एलिजिबिलिटी की बात। फिर अगर हम बात करें आपको कितने मार्क्स की रिक्वायरमेंट है, तो आपका तीनों साल का मिला के यानी BSc का 50% होना चाहिए एग्रीगेट। 50% से अगर आपके ज़्यादा है तो आप इस फॉर्म को भरिए और आप इस एप्लीकेशन भरने के बाद एंट्रेंस में बैठेंगे। एंट्रेंस कब होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। नंबर ऑफ़ सीट्स की बात करें तो अप्रॉक्स नंबर ऑफ़ सीट्स 45 के आसपास हैं। हालांकि जो प्रॉस्पेक्टस में लिखा हुआ है वो 42 ही नंबर ऑफ़ सीट्स लिखे हैं, बट कुछ पेड सीट्स होती हैं तो पाँच छः पेड सीट हो ही जाती हैं, तो जनरली 45 के अराउंड आपके पास नंबर ऑफ़ सीट्स होती हैं इस प्रोग्राम में, ठीक है। अब अगर हम बात करें पेपर पैटर्न की, क्योंकि आपको बहुत सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, क्योंकि आप फॉर्म भर दें और पेपर पैटर्न ना पता हो तो बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं। तो पेपर पैटर्न आपके पास दो टोटल नंबर ऑफ जो क्वेश्चंस होते हैं वो 120 क्वेश्चंस होते हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 120 होते हैं और ईच 3 मार्क्स का होता है, यानी 360 का पेपर बनता है आपके पास। तो 120 में से 60 क्वेश्चंस जो होते हैं वो मैथ्स के होते हैं और 60 क्वेश्चंस जो होते हैं वो Physics के होते हैं, और दोनों ही ग्रेजुएशन लेवल के होते हैं। तो 50% ऑफ द पेपर जो होता है वो मैथ्स का होता है और बाकी 50% जो होता है वो Physics का होता है ग्रेजुएशन लेवल का। तो अगर जो स्टूडेंट्स मैथ्स पढ़ रहा है सारे सेमेस्टर्स में जिसके पास मैथ्स है, तो उसने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी होंगी, जैसे आपके पास वेक्टर कैलकुलस हो गया, वेक्टर स्पेसेस हो गए, डिफरेंशियल इक्वेशंस हो गया, तो बहुत सारी चीज़ें आती है, ज्योमेट्री हो जाती है, एनालिटिकल ज्योमेट्री जिसे हम बोलते हैं, जिसमें कार्डियोइड, साइक्लॉइड, एलिप्सॉइड, ऐसी चीज़ें जब हम पढ़ते हैं, तो जिस स्टूडेंट्स के ऐसी ऐसी मतलब मैथ्स सारे सेमेस्टर्स में पढ़ी होती है उसको ज़्यादा मतलब आसानी होती है प्रिपरेशन करने में। हालांकि ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग अलग से पढ़ के भी तैयारी कर सकते हैं। तो मैथ्स लेकिन आ, आ, आएगी ही आएगी एग्जाम में आपके पास। तो 50% जो होगा आपके पेपर का वो मैथ्स होगा और बाकी 50% Physics होगा, यानी 60-60 क्वेश्चंस का डिवीजन है। टोटल 120 नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे, 3 मार्क्स ईच का, 360, और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी होती है 1/3 का, ठीक है। तो ग्रेजुएशन लेवल का ये सारी चीज़ें आती है। अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों की जियोफिजिक्स से रिलेटेड, कि क्यों हमें कंसिडर करना चाहिए जियोफिजिक्स को BHU में, क्यों कंसिडर करें हम। सबसे पहला इंपॉर्टेंट, क्योंकि BHU एक ब्रांड BHU है। बेसिकली आपको पता है कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी तो है ही, यहाँ पर रिसर्च का इंडेक्स इसका बहुत ही अच्छा है, हमेशा 10 के अंदर ही रहा है ये, हैदराबाद के साथ, DU के साथ, तो इसीलिए इसको कंसिडर करिए। अब ये प्रोग्राम क्यों इंपॉर्टेंट है? सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है प्लेसमेंट का। यहाँ पर आपको ये जो यूनिवर्सिटी है और इसका इस यूनिवर्सिटी का जो डिपार्टमेंट ऑफ जियोफिजिक्स है, ये आपको एश्योरेंस देती है कि आपका अगर आप पढ़ने में ठीक हो, आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है तीनों ईयर्स में एमएससी टेक में, तो जो कंपनीज होती हैं, कौन सी company, PSUs, public sector undertakings like ONGC, ऑयल इंडिया, ये सब रिक्रूटमेंट करते हैं। तो जैसे मैं आपको एक डाटा आपको साइड में दिख रहा होगा कि ये डाटा जनवरी 20 के दौरान जो प्लेसमेंट प्रोसेस चल रहा था, अभी 21 का चल रहा होगा, मोस्ट प्रॉब्ली कुछ ही दिनों में आपको रिपोर्ट मिल जाएगी कितना प्लेसमेंट हुआ है। बट कोविड की वजह से थोड़ा सिचुएशंस आगे पीछे हो गया होगा। बट 20 का अगर आपको प्लेसमेंट दिख रहा है, साफ साफ लिखा हुआ है कि आठ स्टूडेंट्स यानी टोटल एट स्टूडेंट्स को ONGC ने डायरेक्ट रिक्रूट किया है प्लेसमेंट से, कैंपस प्लेसमेंट के थ्रू किया है, और जिनकी जो सैलरी लिखी हुई है वो twelve twenty point five lakh per annum है। साढ़े बीस लाख का पैकेज यहाँ से स्टूडेंट्स का लगा है। तो अगर हम आप मान के चलें कि लास्ट ईयर फोर्टी स्टूडेंट्स पढ़ रहे थे तो आठ स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हुआ था डायरेक्ट कैंपस के थ्रू, और इनकी जो जो सैलरी है, जो इनका जो पैकेज है वो ट्वेंटी पॉइंट फाइव लाख का पैकेज लगा था। तो आप सोचिए, एक सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में इतना एक्सपेक्ट नहीं करता है कोई, लेकिन BHU में पढ़ाई अच्छी होती है, सारे फैकल्टीज़ काफ़ी ओल्ड फैकल्टीज़ हैं, ओल्ड फैकल्टीज़ बहुत ही बढ़िया पढ़ाते हैं, और कुछ यंग फैकल्टीज़ हैं जिनका जो इंजीनियरिंग एप्लीकेशन का जो माइंड है वो बहुत ही अच्छा है। तो बेसिकली यहाँ पर आपको प्लेसमेंट की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप आसानी से, अगर आप पढ़ने में ठीक हो, आपके तीनों ईयर्स में सी जी पी ए अच्छी है और आप गेन कर रहे हैं सारे टेक्निकल एप्लीकेशंस, इंजीनियरिंग एप्लीकेशंस अच्छी तरीके से, आपको प्रोग्रामिंग भी अच्छी तरीके से समझ में आ गई है, तो आपका जब चांसेस हैं प्लेसमेंट का वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये कोर्स, ये प्रोग्राम प्लेसमेंट के व्यू से बहुत ही ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है। और जो स्टूडेंट्स मास्टर्स के बाद, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो रिसर्च फील्ड में नहीं जाना चाहते हैं, वो प्लेसमेंट के लिए सोचते हैं कि यार आईआईटी में जाऊंगा तो मेरी प्लेसमेंट हो जाएगी अच्छे से। तो बेटर है कि जिनको जियो Physics की फील्ड में जाना है और प्लेसमेंट चाहिए वो ये प्रोग्राम ज़रूर करें। इसके एंट्रेंस की तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि एंट्रेंस जो है आपके तीन महीने बाद होने वाला है इसका, मई या जून में, ठीक है। तो ध्यान रहे, ये प्रोग्राम उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो प्लेसमेंट का सोच रहे हैं और एक हाई प्लेसमेंट का सोच रहे हैं और एक अच्छे पीएसयू सोच रहे हैं आप। पीएसयू में जाने के लिए लोग गेट क्रैक करते हैं, पीएसयूज में जाने के लिए गेट जैसा टफ एग्जाम क्रैक करते हैं। यहाँ पर आपको कैंपस के थ्रू उठाया जाएगा, कितनी अच्छी बात होगी। तो प्लीज़ आप इस प्रोग्राम को कंसिडर करिए, तैयारी करिए, क्योंकि Cut off हाई रहता है। इसका मैं बताऊंगा अभी कितना Cut off था लास्ट ईयर का, जिससे कि आपको आइडिया लग जाए। तो ये पहली बात। दूसरी बात यह है कि कुछ स्टूडेंट्स ये सोच रहे हैं कि सर क्या मैं एमएससी टेक करने के बाद गेट और नेट दे पाऊंगा या नहीं दे पाऊंगा। देखिए, मैं स्टूडेंट्स क्लियर कर देना चाहता हूँ, गेट का भी एग्जाम आप दे सकते हैं और नेट का भी एग्जाम आप दे सकते हैं। लिख लीजिए कहीं पर, ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि एमएससी टेक स्टूडेंट्स जो होते हैं वो गेट और नेट नहीं दे सकते। आप गेट जियोलॉजी एंड जियोफिजिक्स दे सकते हैं और आप नेट जो है अर्थ साइंस से दे सकते हैं, ठीक है। नेट अर्थ साइंस से देंगे और गेट जो है जियोलॉजी एंड जियोफिजिक्स से देंगे। जियोलॉजी आपको पढ़ाई जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है कि जियोलॉजी नहीं पढ़ाई जाएगी, और जियोफिजिक्स तो आपका मेन सब्जेक्ट होगा, तो गेट भी दे सकते हैं आप, क्योंकि ये post BSc integrated master programme है। क्या है? Post BSc integrated masters. तो बेसिकली आप यहाँ एलिजिबल होंगे। आप जब अपने सेकंड या थर्ड ईयर में होंगे तब आप फॉर्म भर के गेट का एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं। लेकिन अल्टीमेटली गेट, जियोलॉजी और जियोफिजिक्स वो स्टूडेंट्स देते हैं जिनका कैंपस प्लेसमेंट नहीं होता है, जिससे कि वो O N G C, I IOCL या ऑयल जैसी कंपनी में एज अ जियोफिजिस्ट वर्क कर सकें। बट आपको अगर आप अच्छा पढ़ते हैं तो BHU में रहते रहते ही आपका प्लेसमेंट हो सकता है। फिर आपको ना गेट ना नेट की रिक्वायरमेंट है जो जॉब्स में जाना चाहते हैं। लेकिन जो जॉब में नहीं जाना चाहते हैं, जो पीएचडी करना चाहते हैं जियोफिजिक्स में, अर्थ साइंस में पीएचडी करना चाहते हैं, जैसे आइजर्स हैं, आइजर्स आपको पीएचडी करवाती है अर्थ साइंस में। बहुत सारे इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ जो जियो मैग्नेटिज्म है वो भी पीएचडी कराती है आपको जियोफिजिक्स में। आप Indian institute of tropical meteorology है वो भी कराती है आपकी। बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट है इंडिया में जो पीएचडी इन अर्थ साइंस कराती है। आईआईटीज़ तो हैं ही, बाकी इसके अलावा भी बहुत सारे आईआईएससी हैं अर्थ साइंस में कराती है। तो आपको पीएचडी करनी है तो आप गेट भी क्वालिफाई कर सकते हैं और आप नेट भी क्वालिफाई कर सकते हैं जेआरएफ के लिए, तो आप पीएचडी ज़रूर कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने आपको सिर्फ जॉब की ही बात बताई जा रही है, तो आप गेट और नेट दोनों ही क्वालिफाई करने के बाद पीएचडी में कंटिन्यू कर सकते हैं अगर आपको जॉब नहीं करनी है तो। तो ये दोनों चीज़ें जो है आपको बहुत ही मतलब यूज़फुल लगी होगी जो मैंने अभी आपको बात बताई है, उसको आप नोट कर लीजिए कहीं पर ताकि आप भूलें नहीं और दिमाग में कोई कन्फ्यूज़न ना रहे। इसके अलावा भी कोई चीज़ आपका आपको कन्फ्यूज़न लग रहा है तो नीचे कमेंट में आप पूछ सकते हैं। फिर अगर हम बात करें कि सर BHU की एमएससी टेक जियोफिजिक्स की फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है, क्योंकि इतना सब कुछ देगा कोई यूनिवर्सिटी तो फीस कितनी होगी। तो जैसा कि आपको पता है BHU एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, यहाँ पर ज़्यादा लाखों की फ़ीस नहीं होती है। यहाँ पर आपको एक सेमेस्टर में अप्रॉक्स चार हज़ार रुपये स्टडी करने के दौरान देने होंगे, चार हज़ार एक सेमेस्टर के, एंड छः सेमेस्टर्स आपके होंगे तो अराउंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ आप आपके, मैंने मैक्सी बता दिया थोड़ा हज़ार रुपये ऐड करके, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में आपका ये प्रोग्राम कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप हॉस्टल वॉस्टल लेंगे तब आपका साल का कुछ रुपये लगेंगे, बट पचास हज़ार में आपका कंप्लीट स्टडी हो जाएगा यहाँ पर ये एमएससी टेक का, जो कि आप आईआईटी में आएंगे तो यही चीज़ डेढ़ लाख में आपका टू ईयर एमएससी प्रोग्राम होगा। और प्लेसमेंट होगा या नहीं होगा वो फिर से उसी पर डिपेंड करता है स्टूडेंट्स पे, क्योंकि कुछ आईआईटीज़ ऐसी हैं जो प्लेसमेंट करवा देती हैं, लेकिन कुछ आईआईटीज़ ऐसी हैं जो बिल्कुल मना कर देते हैं कि हम एमएससी को प्लेसमेंट नहीं देते। तो इसीलिए ये प्रोग्राम कितना इंपॉर्टेंट है, कितना जो फाइनेंशियली भी बैक फाइनेंशियली पुअर हैं लेकिन वो अच्छा रिजल्ट चाहते हैं कि मैं तीन साल के बाद एक अच्छी जॉब लेके निकलूँ यूनिवर्सिटी से, किसी भी कॉलेज से, तो आप इसे कंसिडर करिए। ठीक है, अब हम बात करते हैं सर एंट्रेंस कैसे निकाला जाए। एंट्रेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसका, क्योंकि बगैर एंट्रेंस के इसमें एडमिशन नहीं मिलता है। तो इसके जो फॉर्म्स निकलेंगे, BHU ने एक न्यूज़पेपर एडिटर को एक इंटरव्यू दिया था, उन्होंने बोला, जो उनके पीआर हैं, कि जो फॉर्म निकलेंगे वो अप्रैल मई के दौरान निकलेंगे। तो आप कंसिडर कर लीजिए कि ला, लास्ट वीक ऑफ मतलब फिफ्टींथ अप्रैल के बाद BHU के फॉर्म आने लगेंगे इसी ईयर में। तो फिफ्टींथ अप्रैल के बाद ये फॉर्म आएंगे, मैं आपको अपडेट कर दूंगा, और फिफ्टींथ मई तक रहेंगे और जून के स्टार्टिंग से आपका जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा और जुलाई में आपके इसके एडमिशन शुरू होंगे। तो एंट्रेंस की एप्लीकेशन के लिए आप ये नोट कर सकते हैं कि मिड अप्रैल से मिड मई तक आपका फॉर्म आ जाएगा। फिर आप फॉर्म भरिएगा, जो नाम है BHU PET का, अब देखिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स, मैंने भी पढ़ा था कहीं एक वेबसाइट पर, और स्टूडेंट्स ने भी मुझे बताया कि सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ का एक कॉमन एंट्रेंस होने वाला है। वो देखेंगे, अभी बीच में जो भी रिपोर्ट आएगी हम वो अपडेट कर देंगे आपको। बट आप ये कंसिडर करिए कि आपको एंट्रेंस देना है और ये एंट्रेंस कंसिडर करना है आपको, इसे नहीं छोड़ना है। जो स्टूडेंट्स चाहते हैं अपना एक ब्राइट फ्यूचर इन इस फील्ड में, जियो फिजिक्स में, और जियो फिजिक्स कोई छोटी मोटी ब्रांच नहीं है, बहुत ही रिनॉन्ड इंटरनेशनली क्लेम्ड ये ब्रांच है। और BHU भी बहुत ही बढ़िया एक लर्निंग टेम्पल है जहाँ पर आप बहुत कुछ सीख सकते हैं इस फील्ड में, और डिपार्टमेंट भी काफ़ी ओल्ड है जिससे कि आपको एक्सपोजर अच्छा मिलेगा। लेकिन जो डिवाइसेस हैं वो काफ़ी अपडेटेड है। ऐसा मत सोचिए कि BHU जो डिपार्टमेंट ऑफ जियो फिजिक्स है वो ओल्ड है तो डिवाइसेस बहुत ही आउटडेटेड होंगे। वहाँ पर सारी चीज़ें अच्छी हैं, मैंने बहुत सारे स्टूडेंट से बात करी है, ठीक है। तो ये है। अब एंट्रेंस के लिए आपको मैथ्स भी पढ़नी है और Physics भी पढ़ना है, तो ध्यान रहे। अगर आप लोग चाहते हैं आपने जितना पढ़ा है और चेक करना चाहते हैं कि आपको कितना, मतलब कितने मार्क्स अभी आ रहे हैं, तो आप पेपर डाउनलोड कर सकते हैं B H U online dot O R G पर जाके, जाके B H U online dot O R G पर जाके पेपर डाउनलोड करिए और उसे सॉल्व करने की कोशिश करिए और देखिए कितने मार्क्स आपके आते हैं, ठीक है। अब लास्ट चीज़, one of the best but not least, वो है Cut off का, ठीक है। Cut off अगर पता हो तो आपका, आपको जो है एक आइडिया लग जाएगा कि कितने कितने मार्क्स लाने पड़ते हैं। क्या आप लोग T I F R G S twenty twenty one देने जा रहे हैं जो कि फिफ्थ या सिक्स्थ मार्च को होने जा रहा है, और आपकी रिवीजन अच्छी तरीके से नहीं हुई है, आप सोच रहे हैं कोई ऐसा प्लेटफॉर्म मिल जाए जहां पर अच्छी तरीके से रिवीजन कराई जा रही हो और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के भी सोल्यूशन मिलें, तो अनअकैडमी स्टार्ट करने जा रहा है टी I F R series आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होने वाला है, जिसमें कि जो नाइनटीन फरवरी से स्टार्ट हो रहा है कल से, उसमें आपको रिवीजन के लिए टिप्स एंड ट्रिक्स बताई जाएंगे, रिवीजन कराई जाएंगे आपको कुछ टॉपिक्स के। और जो 21 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है उसमें आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के सोल्यूशंस मिलेंगे जो कि टी I F R में पिछले साल आए हैं। तो उससे आपको एक आइडिया लगेगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं टी I F R में। अगर आपको इन दोनों ही बैचेस को ज्वाइन करना है जो कि कल से स्टार्ट हो रहा है, दोनों के ही ज्वाइनिंग लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, तो ज्वाइन करिए और आज ही अपना रिवीजन स्टार्ट करिए with Unacademy. And don't forget to download Unacademy learning app, ताकि आप इन सभी सीरीज़ के जल्दी से जल्दी एक्सेस आपको मिल सकें। और ये सीरीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन जो कोड है एक है वन डबल ज़ीरो, उसे यूज़ करना ना भूलें। Thank you. अगर आपको Cut off पता चल जाए तो फिर आपको पता चल जाएगा कि कितने कितने मार्क्स जो है लास्ट ईयर तक स्टूडेंट्स को मिला था। तो क्योंकि कंपटीशन ज़्यादा होता है और कभी-कभी पेपर अगर टफ आ जाए तो मार्क्स कम हो जाएगा। तो लास्ट ईयर जो जनरल कैंडिडेट था जिसको एडमिशन ऑफर हुआ था, आउट ऑफ 360 उसके 150 मार्क्स थे। लास्ट जनरल कैंडिडेट जिसे एडमिशन ऑफर हुआ था BHU के थ्रू, वो, वो जो है 150 मार्क्स थे, उसके 150 मार्क्स थे आउट ऑफ 360। दूसरा जो ओबीसी कैंडिडेट है उसे 148 मार्क्स पे मिला था लास्ट ओबीसी कैंडिडेट, और एससी कैंडिडेट को 75 मार्क्स पे मिल गया था एडमिशन आउट ऑफ 360, और एसटी और पीडब्ल्यूडी 29 आउट ऑफ 360 मार्क्स पे एडमिशन फिक्स हो गया था, जो लास्ट कैंडिडेट था जिसे एडमिशन दिया है। ऑल इंडिया रैंक 1 के 234 मार्क्स थे, उसे 100% एडमिशन मिल ही गया होगा, डिपेंड करता है उसने लिया या नहीं लिया, जनरली लिया ही होगा। तो 234 मार्क्स थे। आपको भी ये कंसिडर करना है कि 200 मार्क्स के एवरेज में आपको रहना है।
180 टू 200 के बीच में आउट ऑफ 360 कैसे भी करके गेन करने हैं, ठीक है। तो अगर आप सिर्फ Physics वाला ही पोर्शन क्यों ना कर लें तो भी आपके 180 मार्क्स बन जाएंगे, क्योंकि 60 क्वेश्चंस आते हैं। और ऐसा तो नहीं है कि आप बिल्कुल नील होंगे मैथ्स सब्जेक्ट्स में, आप उसमें भी कुछ अच्छा कर सकते हैं। तो प्लीज़ इसे कंसिडर करिए और स्टडी करना शुरू कर दीजिए। मैथ्स का जो सिलेबस है, मैंने आपको कुछ टॉपिक्स बताए हैं, जैसे vector calculus, analytical geometry, vector spaces, differential equations में सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन तक, फिर Physics का जितना है मैथमेटिकल Physics, वो सारा चीज़ें। तो आप इसे जितना आपने Physics का अभी तक पढ़ा है वो तो आपने पढ़ा ही होगा, बट मैथ्स के लिए आपको थोड़ी एक्स्ट्रा चीज़ें, एनालिटिकल ज्योमेट्री आप नहीं पढ़ते हैं, आप कोई बुक ले सकते हैं उसके लिए। मैं भी कुछ कोशिश करूँगा कि आपको अच्छे तरीके से सारी बुक्स बता दूँ और आप अपनी प्रिपरेशन अच्छी तरीके से शुरू कर सकें, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी। अगर इसके अलावा भी कोई आपको लगता है कि मैंने इन्फॉर्मेशन कुछ छोड़ दी है तो आप बता सकते हैं। हाँ, एक चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता था कि इस डिपार्टमेंट में आपको स्पेशलाइजेशन भी मिलेगी आपकी, जब आप एमएससी के सेकेंड ईयर में रहेंगे तो यहाँ पर जनरली बहुत सारे स्पेशलाइजेशन है, जैसे सिस्मोलॉजी है, एक्सप्लोरेशन जियोफिजिक्स है, मीटीरियोलॉजी है, बहुत सारे हैं, सरफेस Physics है। तो ऐसा ये नहीं कि आपको सिर्फ एमएससी करा दिया जाएगा, आपको स्पेशलाइजेशन भी मिलेगी जब आप सेकेंड ईयर में होंगे और आप अपना जो रिसर्च है उसमें प्रोसीड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी कंसीडर करने वाली बात है। और 2019 में भी प्लेसमेंट हो गया था और 12 स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हो गया था आउट ऑफ 40, जो कि सैलरी साढ़े पंद्रह लाख से ऊपर ही थी, साढ़े सोलह लाख के आसपास थी। तो प्लेसमेंट के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर साल प्लेसमेंट हो ही जाता है स्टूडेंट्स का कुछ ना कुछ। और यही चीज़ें जो थी मुझे आज के इस वीडियो में बतानी थी। आई होप कि सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि उनको भी पता चले इस एग्ज़ाम के बारे में और वो लोग भी इसमें अच्छा परफॉर्म करके एडमिशन लेकर अपना जो फ्यूचर है उसे ब्राइट कर सकें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।